ऐसा सोचना कि हमें इस धर्ती को बचानी की जरूरत है, अपने आप एक उल्जा हुआ विचार है। इसका ध्यान रखने के बारे में किसी को भी आपको बतानी की जरूरत नहीं है, आप हर हाल में उसका ध्यान रखेंगे। हवा शुद्ध होगी। इस विचार को हर मनुष्य, हर नागरिक और हर बच्चे के मन में बसना होगा। आपको मनुष्यों के अलावा जीवन के अन्य रूपों के प्रती भी हमेशा जागरूक रहना चाहिए। ज्यादातर लोग मनुष्यों के प्रती भी जागरूक नहीं होते। इसलिए मैं आपको याद दिला रहा हूँ। आपको हर उस चीज के प्रती जागरूक होना चाहिए जो जीवित है। एक पेड, एक पौधा, एक पत्ती, एक उचलता हुआ जिंगूर, हर तरह की चीज़ें। आपको हर चीज के प्रती जीवन थोना चाहिए। हमारे आसपास की हवाल लगातार हमारे भीतर जा रही है और बाहर आ रही है। और यही हमारे जीवन का आधार है। जो सास अब बाहर छोड़ते हैं, उसे पेड अपने भीतर ले रहे हैं। यह लेंदेन लगातार चल रहा है। अगर हम सासों की प्रक्रिया को एक मिनिट के लिए रोग दें। तो हम समझ जाते हैं कि आजपास की हवा से लेंदेन किये बिना हम एक पल के लिये भी नहीं जी सकते। इसी तरह से जल और प्रित्वी के स्तर पर भी ये लेंदेन चलता रहता है। तो हम अपने आसपास के वातावरन को अपने आसपास के जलाशयों को किस तरह से रखते हैं ये हमारे जीवन की प्रकृती और गुनवत्ता को तै करेगा